अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ gobi gosht की recipe शेयर कर रही हूँ। ये gobi gosht बहुत ही टेस्टी बनता है और रेसिपी भी बहुत ही आसान सी है। आगे वीडियो में देखते हैं ये gobi gosht कैसे बनता है। तो यहाँ मैंने इसके लिए गोभी लिया है, गोभी को कट कर लिया है और साथ में मैंने वन मीडियम साइज़ अनियन और वन मीडियम साइज़ टमाटर लिया है और साथ में मैंने गोश्त लिया है। गोश्त को अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम सभी पाउडर मसाले ऐड करेंगे। हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे half teaspoon, ginger garlic paste add कर देंगे वन टीस्पून, सॉल्ट वन टीस्पून और रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे वन टीस्पून। इसे अच्छे से मिक्स करके मैरिनेट कर लेंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए। ये देखिए सभी पाउडर मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। गैस की फ्लेम को ऑन कर लेंगे, कुकर को गर्म कर लेंगे, ऑयल ऐड कर देंगे टू टेबल स्पून। ऑयल को हीट कर लेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें कटी हुई प्याज शामिल कर देंगे जो कि वन मीडियम साइज़ है। इसे अच्छे से चम्मच चलाते हुए घुमाते हुए फ्राई करेंगे लाइट गोल्डन। ये देखिए लाइट गोल्डन हो चुकी है। अब हम इसमें गोश्त ऐड कर देंगे जो कि मैरिनेटेड है। इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे और भुनाई कर लेंगे एक से दो मिनट के लिए। गोश्त अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें टमाटर शामिल कर देंगे जो कि वन मीडियम साइज़ है। इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे और सॉफ्ट होने देंगे और इसे अच्छे से लो फ्लेम पे पका लेंगे। टमाटर अच्छे से सॉफ्ट होने लगे हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी शामिल कर लेंगे और लीड लगा देंगे। हाई फ्लेम पे एक से दो विज़ल लगाएंगे, मीडियम टू लो फ्लेम पे दो से तीन, ताकि गोश्त अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, टेंडर हो जाए। अब हम चेक कर लेंगे। ये देखिए गोश्त अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, टेंडर हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब हम इसे थोड़ा सा पका लेंगे हाई फ्लेम पर ताकि इसका जो भी एक्सेस वाटर है वो ड्राई हो जाए। और अब हम इसमें गोभी ऐड कर देंगे जो कि वॉश की हुई है, कटी हुई गोभी। ध्यान से ऐड करते जाएं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गोभी को अच्छे से मिक्स करेंगे और पका लेंगे हाई फ्लेम पर ताकि गोभी अच्छे से मिक्स हो जाए। और अब हम इसमें नमक चेक कर लेंगे और ऐड कर देंगे और कवर कर देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए लो फ्लेम पर। ये देखिए गोभी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। और अब हम इसे हाई फ्लेम पर थोड़ा सा भून लेंगे ताकि इसका जो भी एक्सेस वाटर है वो ड्राई हो जाए। आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ड्राई कर सकते हैं या अगर आपको थिक या थिन चाहिए उस हिसाब से इसका पानी ड्राई करें। और अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं, गोभी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है और gobi gosht बनकर तैयार है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। आप इसे रोटी या पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर राइस के साथ, बहुत ही टेस्टी लगता है और रेसिपी भी बहुत ही आसान सी है। I hope आपको ये gobi gosht की recipe पसंद आए। पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट करें और मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching my video. अल्लाह हाफिज़।